Hello everyone, welcome to Quant Study. आज हम लोग नया टॉपिक शुरू कर रहे हैं, MACHINE INPUT-OUTPUT। ये पहले हमारे एग्ज़ाम्स में, मेंस में आता था, बट फ्रीक्वेंटली ये प्री में भी आना शुरू हो गया है। सो ये हमारे एग्ज़ाम का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि अ, बहुत सारे प्रीलिम एग्ज़ाम्स में MACHINE INPUT-OUTPUT आ सकता है। सो मैं JK BANK के भी प्री में एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि MACHINE INPUT-OUTPUT आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। सो आज हम ये लेक्चर करेंगे। बिफोर वी स्टार्ट, uh, मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगी कि हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और ये हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, आप इन्हें भी जाकर ज्वाइन कर लीजिए। और अगर इस लेक्चर को देखने के बाद आपको कोई भी डाउट आता है तो आप इन चैनल्स पर जाकर मुझे क्वेरी कर सकते हैं या फिर आप कमेंट, अ, कर सकते हैं इसी वीडियो के नीचे। मैं ट्राई करूँगी कि आपकी क्वेरीज को सॉल्व कर पाऊँ। ओके, जस्ट अ सेकेंड जी। तो ये हमने कल क्वेश्चन दिया था आपको घर करने के लिए और मैंने देखा बहुत सारे बच्चों ने इसका रिप्लाई भी किया है। सो देख लेते हैं कि क्या आंसर है, आपको पता चल जाएगा कल आपने आंसर सही से निकाला कि नहीं। ओके, सी ओनली अभी इज अल्पा, तो क्या आ जाएगा, ये अल्पा यहाँ पे आ जाएगी, राइट? क्योंकि कल मैंने बताया था कि ओनली ए इज बी जो होता है वो ऑल बी आर ए होता है, राइट? और अगर आपको ये अभी भी नहीं आता है तो आप मेरा लास्ट लेक्चर देख लीजिए, आपको पूरी तरह से ओनली और ओनली अ फ्यू के कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएंगे। Alright, okay, then only a few Abhi is Ruchi, only a few Abhi is Ruchi, ये आ गया only a few. Okay, and few Ruchi is Ram, so ये आ गया simply only a few Ruchi is Ram. तो अब हम कंक्लूजन्स देख लेते हैं। सम अल्पा इज राम, ये रही अल्पा, ये रहा राम। तो क्या हमारा, क्या अल्पा कुछ भी और हो सकती है अभी के अलावा? नहीं, अल्पा कुछ भी और नहीं हो सकती, अल्पा सिर्फ अभी ही होगी। तो ये तो हमारा बिल्कुल ही गलत हो गया। सेकंड देख लेते हैं, सम रुचि इज अभी, ये रही रुचि, ये रहे अभी, तो क्या सम रुचि अभी है? ये पार्ट है। So that means this conclusion is right और हमारा आंसर आ गया ओनली सेकंड फॉलोज। तो कल जिस जिसने भी कमेंट किया था उन सबके आंसर सही थे, मुझे बहुत खुशी हुई कि आप लोगों को समझ आ गया है। सो लेट्स मूव फॉरवर्ड, आज देख लेते हैं MACHINE INPUT-OUTPUT को।
So see machine input output actually में होता क्या है? ओके सो जनरली आपको एक इनपुट दिया होगा और उसको उसके आउटपुट तक पहुंचाने के लिए कुछ स्टेप्स फॉलो कर रहा होगा। ओके सो ये जो स्टेप्स हैं, इन्हीं स्टेप्स से आपको लॉजिक निकालना होता है कि ये इनपुट आउटपुट तक अगर जा रहा है तो क्या लॉजिक लेकर जा रहा है। ऑलराइट सो इसी चीज़ को MACHINE INPUT-OUTPUT बोलते हैं। ये कोई ज़्यादा मुश्किल चीज़ नहीं है, बहुत ही इजी है। अगर आप इसको एक दो बार करेंगे तो आपको आराम से आ जाएगा। ओके सो देख लेते हैं कि हमारे MACHINE INPUT-OUTPUT में कौन-कौन से लॉजिक्स जनरली लगते हैं। सी uh, हमारे इनपुट आउटपुट में या तो हमारे इनपुट आउटपुट में या तो ऑर्डरिंग लगता है। ऑर्डरिंग का मतलब क्या हो गया कि आ, मान लो you know sequence of alphabets है, या फिर रिवर्स सीक्वेंस ऑफ अल्फ़ाबेट्स है, या फिर न्यूमेरिकल वाइज उसको सीक्वेंस दिया हुआ है, बड़े से छोटा, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग ऑर्डर, तो ये सब हमारा ऑर्डरिंग में आ गया। ऑलराइट, फिर दूसरी हमारा लॉजिक आ जाता है interchanging positions of words and numbers. बहुत बार हमारा इनपुट और इनपुट जब आउटपुट में स्टेप वाइज कन्वर्ट हो रहा होता है तो क्या होता है कि हमारे वर्ड्स और नंबर्स आपस में एक्सचेंज हो रहे होते हैं। तो हम वो देखकर भी पता लगा सकते हैं कि अच्छा इसमें वर्ड्स और नंबर्स चेंज हो रहे हैं तो ओके हमारा ये वाला लॉजिक है और उसके हिसाब से हम लोग आउटपुट तक पहुँचे हैं। राइट, ये आपको अभी थोड़ी देर में समझ आ जाएगा, आप टेंशन मत लीजिए अगर आपको अभी मेरी बात समझ नहीं आ रही है तो। And third logic is generally कि जिसमें मैथमेटिकल ऑपरेशंस लगते हों, मतलब कि कि कुछ कोई नंबर है उसमें कुछ एडिशन हो रही है, या तो उसमें कुछ सब्ट्रैक्शन हो रही है, या तो वो किसी नंबर से डिवाइड हो रहा है, या किसी नंबर से मल्टीप्लाई होके नेक्स्ट स्टेप में जा रहा है। तो मैथमेटिकल ऑपरेशन अगर लग रहे हैं तो फिर वो वाला लॉजिक भी हमारा हो सकता है। ओके, सो देख लेते हैं अब इनकी एग्जांपल्स ताकि आपको ज़्यादा क्लियर हो जाए कि MACHINE INPUT-OUTPUT में किस किस टाइप के लॉजिक्स आ सकते हैं। लेट्स सी, अब मैंने पहला लिया है ऑर्डर का। अब देखिए ये एग्जाम्पल, देखिए अब एग्जाम्पल क्या है, 71 काउबॉय डाई जिरकोनियम 92 45 66 बैंडिट।
अब मैं आपको सबसे पहले मशीन INPUT-OUTPUT का एक बहुत ही शानदार ट्रिक बताती हूँ जिससे आपको कभी भी मुश्किल नहीं होगी। जब भी आपको इनपुट से आउटपुट तक जाना है, सबसे पहले आप आउटपुट को देखिए। आउटपुट को देख के आपको बहुत बार लॉजिक मिल जाएगा और फिर जब आप, अ, एक्चुअली स्टेप वाइज देखेंगे और अगर वो लॉजिक सेटिस्फाई होता होगा तो आपका का-, जो टाइम है वो कम लगेगा और आपका एफिशिएंटली MACHINE INPUT-OUTPUT सॉल्व भी हो जाएगा। ऑलराइट, तो सबसे पहले हम स्टेप थर्ड ही देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो नंबर्स हैं वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में हैं और जो वर्ड्स हैं वो भी इंक्रीजिंग ऑर्डर में हैं। मतलब ये नंबर्स छोटे से बड़ा जा रहा है from left to right, alright, और ये जो वर्ड्स हैं ये भी इसका पहला अल्फ़ाबेट जो है ये अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में है, छोटे से बड़ा from left to right, right. So हमें अपना लॉजिक मिल गया, तो ये हमारे ऑर्डर वाले लॉजिक को सेटिस्फाई करता है। तो अब देख लेते हैं कि ये किस तरह से है। अब इनपुट हमारा था, सबसे पहले इसने सबसे छोटे नंबर को ढूंढा और सबसे लेफ्ट मोस्ट साइड पर रख दिया, और सबसे जो, अ, हाईएस्ट अल्फ़ाबेट है उसको राइट मोस्ट साइड पे रख दिया। तो मतलब इसका ऑर्डर हमारा किस तरह से बन रहा है कि जो नंबर्स हैं वो शिफ्ट हो रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड पे और जो अल्फ़ाबेट्स हैं वो शिफ्ट हो रहे हैं राइट हैंड साइड पे, राइट। देखिए मैं आपको बता देती हूँ। सी जो नंबर्स हैं वो शिफ्ट हो रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड पर और जो अल्फ़ाबेट्स हैं वो शिफ्ट हो रहे हैं राइट हैंड साइड पर, राइट। सेकंड भी देख लेते हैं। देखिए स्टेप वन में अब 45 के बाद सबसे छोटा नंबर क्या है, 66। 66 हमारा 45 के बाद 66 आ गया, ओके। एंड अगर हम इसको देखें तो हमारा यहाँ पर, अ, जिरकोनियम के बाद लीस्ट जो है वो क्या आता है, डाई। तो डाई जो है हमारा जिरकोनियम के बाद राइट साइड पर आ गया। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा ये, ठीक है। तो इसी, इसी हिसाब से मेरा ये ऑर्डर बन गया है। देखिए ये हमारा रहा, ये हमारा रहा 45, 66, 71 और यहाँ पे जिरकोनियम, डाई, काउबॉय और बैंडिट ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा था, तो इसलिए हमने स्टेप 4 नहीं बनाया क्योंकि बैंडिट की पोजीशन ऐसी थी कि उसने सेटिस्फाई कर दिया इस पूरे आउटपुट को, and that's how we got our output. Okay, so let's see अपना नेक्स्ट देख लेते हैं हम लॉजिक। अब हम अपनी नेक्स्ट टाइप देख लेते हैं, that is interchanging, interchanging positions. Okay, सो देखिए यहाँ पे मैंने सबसे पहले आपको क्या बोला कि लास्ट स्टेप को देख के पहले हम ये पता लगाएंगे कि लॉजिक क्या है। तो हमने लास्ट स्टेप को देखा और हमें पता चला कि इसमें क्या हो रहा है कि नंबर्स जो हैं वो भी, जो नंबर्स हैं वो भी असेंडिंग ऑर्डर में ही हैं, ठीक है। देखिए, है ना, 20, 22, 49, 75, 102 असेंडिंग ऑर्डर्स में है and even the words are in ascending alphabetical order, है ना। बी के बाद डी आता है, डी के बाद एफ आता है, एफ के बाद जी आता है, जी के बाद आई आता है, राइट। सो हमें अपना लॉजिक तो पता चल गया। अब हम देखते हैं कि ये स्टेप वाइज जा कैसे रहा है अपने आउटपुट तक। ओके, सो देखिए सबसे पहले हमने ढूंढा छोटा नंबर दैट इज़ 20। ओके, अब 20 को सबसे पहले आना है तो 20 ने अपनी जो पोजीशन है वो इंटरचेंज कर ली फर्स्ट पोजीशन वाले के साथ, दैट इज़ 102। तो 102 जो है वो 20 की पोजीशन पर चला गया और 20 जो है वो 102 की पोजीशन पर आ गया। ओके, अब सेकंड हमारा है बॉबी। सो बॉबी ऑलरेडी अपनी पोजीशन पर है तो इसकी इंटरचेंजिंग की हमें ज़रूरत नहीं है, इसलिए हमने बॉबी वाले स्टेप को स्किप करके नेक्स्ट स्टेप पे चले गए। ओके, अब बॉबी आ गया तो अब हमारा अब हमारा नेक्स्ट क्या आना चाहिए, 22। अब 22 हमने ढूंढा, 22 रहा ये। अब 22 को कहाँ आना चाहिए, बॉबी के बाद, तो 22 आ गया बॉबी के बाद और इंडिका चला गया 22 की पोजीशन पर, राइट। अब नेक्स्ट हमारा क्या होना चाहिए, 22 के बाद हमारा सबसे, दैट मीन्स कि इसमें लॉजिक क्या बन रहा है कि एक बार आपको स्मॉलेस्ट नंबर ढूंढ के उसको अरेंज करना है, फिर उसके बाद उसको स्मॉलेस्ट अल्फ़ाबेट को ढूंढ कर अरेंज करना है। ओके, सो ऑल्टरनेट है, राइट। सो सबसे पहले हमने 20 को अरेंज किया, फिर बॉबी ऑलरेडी अरेंज था इसलिए हमने उसे स्किप कर दिया। अब हमने 22 को अरेंज किया तो हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या बनता है कि सबसे बॉबी के बाद जो सबसे स्मॉलेस्ट हमारा अल्फ़ाबेट है उसको हम चेंज करें, ठीक है। तो उसको हमने चेंज किया तो वो कहाँ आ गया, 49 की पोजीशन पर, राइट। मैं क्लियर कर देती हूँ, ठीक है। डायमंड आ गया 49 की पोजीशन पर, तो इन्होंने अपनी पोजीशंस इंटरचेंज कर ली। देखिए 49 आ गया डायमंड की पोजीशन पर। अब हमारे जो चार एलिमेंट्स हैं वो हमारे आउटपुट के अकॉर्डिंगली सेटिस्फाइड हैं। अब हम नेक्स्ट को ढूंढेंगे। अब, अब एक अल्फ़ाबेट हो गया तो नेक्स्ट टर्न किसकी आएगी, हमारे नंबर की। तो 22 के बाद सबसे छोटा नंबर क्या आएगा, 49, राइट, जो कि ऑलरेडी है यहाँ पे, तो हम इसे स्किप कर देंगे, राइट। सो अब 49 को स्किप कर दिया तो 49 के बाद नेक्स्ट क्या आएगा, अल्फ़ाबेट। अल्फ़ाबेट डी के बाद सबसे छोटा अल्फ़ाबेट कौन सा है, आई। सो आई जो है, सॉरी एफ, सो एफ जो है वो यहाँ पर अपनी पोजीशन को इंटरचेंज कर लेगा, सी, राइट। सो हमारा अब यहाँ तक का पार्ट कवर हो गया। अब हमारा, क्योंकि फिगर हमने अभी लास्ट में, अ, चेंज किया है, तो अब नेक्स्ट बारी आती है नंबर की। तो नंबर हमने ढूंढ लिया 75 और 75 को हमने इंटरचेंज कर दिया गैस के साथ, राइट। सी, इसको इंटरचेंज कर दिया गैस के साथ, ओके। सो ये 75 हो गया गैस के साथ चेंज, ठीक है, 75 हो गया गैस के साथ चेंज, राइट। अब नेक्स्ट 75 तक हमारा आउटपुट क्लियर हो गया है। अब क्योंकि नंबर हो गया, अब वा-, वापस से बारी किसकी आएगी, अल्फ़ाबेट की। सबसे छोटा अल्फ़ाबेट एफ के बाद कौन सा आएगा, जी। तो जी अपनी इंटरचेंज कर लेगा पोजीशन यहाँ पर, और यहाँ पे इंडिका जी की जगह चला जाएगा और जी जो है वो इंडिका की जगह आ जाएगा, राइट। अब लास्ट स्टेप रह गया है, तो अब अल्फ़ाबेट यहाँ तक हमारा क्लियर हो गया है आउटपुट। अब लास्ट बच गया है। अब हमने अल्फ़ाबेट को देखा था तो ऑल्टरनेटली अब हम नंबर को देखेंगे। तो सबसे छोटा नंबर अब कौन सा ही बच गया है, 102। तो 102 हमारा इस पोजीशन पर आ गया है और इंडिका हमारा ऑटोमेटिकली लास्ट पर चला गया है, ओके। ये थोड़ा बड़ा था एग्जाम्पल, बट अगर आपको नहीं समझ आया आप एक बार वापस से वीडियो देखिएगा, आपको समझ आ जाएगा। अगर फिर भी समझ नहीं आया तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपकी क्वेरी सॉल्व करने की ट्राई करूँगी। Alright, let's move forward. अब देखिए मैथमेटिकल ऑपरेशंस के बारे में भी मैंने आपको बताया था, तो इसके भी देख लेते हैं कि क्या एग्जाम्पल हो सकती है इसकी। देखिए अब इनपुट इन्होंने दिया है 17, 25, 92, 80, 88, 19, 52, ओके। और आउटपुट जो दिया है वो सब 10 के मल्टीपल्स हैं, 10, 20, 90, 18, 10, 50, राइट। सो अब हम ये सोचेंगे कि इनपुट से आउटपुट बना कैसे। एक ही केस हो सकता है, अगर यूनिट प्लेस अपने आप से डिफरेंस कर ले, मतलब अगर 52 है तो 52 का यूनिट प्लेस क्या हो गया 2, तो हमने अगर इसको 2 से माइनस किया तो ये बन गया 50, ओके, तो ये बन गया 50। ओके, सो यही एक केस हो सकता है जिससे हमारा इनपुट आउटपुट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो हमें लॉजिक मिल गया। अब हम देखते हैं इसको कैसे कर रहे हैं ये। ओके, देखिए सबसे पहले इन्होंने कौन से नंबर को लिया है, सबसे पहले इन्होंने सबसे लास्ट और सबसे पहले, मतलब राइट मो राइट मोस्ट और लेफ्ट मोस्ट नंबर को लेके इन दोनों की यूनिट प्लेस से इनको माइनस कर दिया है और इनका स्टेप वन बन गया ten and fifty. So next अब किसकी बारी आएगी, ट्वेंटी फाइव की और नाइनटीन की, क्योंकि हमारी ये सीरीज़ चल रही है इस तरह से और इस तरह से साइमल्टेनियसली। ठीक है, ये हमें सीरीज़ देखकर ही पता चला है कि हमारी यहाँ से भी एक नंबर आ रहा है, यहाँ से भी एक नंबर आ रहा है साइमल्टेनियसली, और इन दोनों नंबर को हम इनके यूनिट प्लेस से माइनस कर रहे हैं ताकि हमारा नेक्स्ट स्टेप बन जाए। तो हमने नाइनटीन से नाइन माइनस किया, टेन आ गया, ट्वेंटी फाइव से फाइव माइनस किया, ट्वेंटी आ गया। अब नेक्स्ट स्टेप में हम लोग नाइन्टी टू और एटी एट को उनके यूनिट प्लेस से माइनस कर देंगे तो हमारा बन जाएगा नाइन्टी और eighty, and that's how we will get our output, right. I hope ये क्लियर हो गया है। Let's move forward. अब हम एक क्वेश्चन करते हैं ताकि अभी तक जो आपने समझा आप उसे इम्प्लीमेंट भी कर पाओ। Okay, so let's move forward. अब देखिए ये हमारा एक एग्जाम्पल दी है सबसे पहले, और इसी तरह से हमारे एग्जाम में भी क्वेश्चन आता है कि सबसे पहले एक हमें, आई एम सो सॉरी, सबसे पहले हमें एक इनपुट दिया, हमें एक, एक एग्जाम्पल दी जाती है जिससे हम अपना लॉजिक बना पाएँ, ताकि फिर हमें एक क्वेश्चन के हिसाब से इनपुट देते हैं जिसका हमें स्टेप्स खुद बनाने होते हैं और उस स्टेप्स के बेसिस पे हमारे क्वेश्चंस होते हैं, राइट। सो, uh, हम देखें इसको कैसे सॉल्व करना है। मैं आपको यही रिकमेंड करूँगी कि सबसे पहले आप क्या कर लीजिए, आप इस, uh, जो, जो हमारा इनपुट है, ये जो क्वेश्चन है, इसको पॉज करके खुद सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, इसका लॉजिक ढूंढिए, और अगर नहीं आता है तो फिर आप वीडियो प्ले करके आप लॉजिक देख लीजिए। अब देखिए मैंने सबसे पहले आपको यही कहा था कि लास्ट स्टेप को देखिए, लास्ट स्टेप को आपने देखा, आपको पता चला G J K N R, that means ये हमारा अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में है, राइट।
ये हमारा अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में है, राइट। एंड ये हमारा आगे का जो नंबर है ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में है, है ना, 54, 41, 38, 27, 22। तो हमारे जो अल्फ़ाबेट्स हैं, हमारे जो अल्फ़ाबेट्स हैं वो हमारे असेंडिंग ऑर्डर में हैं और हमारे जो नंबर्स हैं वो हमारे डिसेंडिंग ऑर्डर्स में हैं। हमें यही समझ में आया अभी तक। अब हम स्टेप वाइज देख लेते हैं कि इन्होंने कैसे इसे डिकोड किया है। ओके, सो देखिए सबसे पहले इन्होंने, अब यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे, यहाँ पे भी जो आ, हमारी जो MACHINE INPUT-OUTPUT का केस बन रहा है वो मैं इसको एक सेकेंड हटा देती हूँ ताकि क्लियर हो जाए थोड़ा आपको। अब देखिए हमारा यहाँ से भी चल रहा है स्टेप और यहाँ से भी चल रहा है। ये कैसे पता चला? क्योंकि यहाँ से जो हाईएस्ट था 54 वो इन्होंने लास्ट में प्लेस कर दिया एंड जो सबसे स्मॉलेस्ट अल्फ़ाबेट था उसको सबसे स्टार्टिंग में प्लेस कर दिया। मतलब कि जो अल्फ़ाबेट्स हैं उनको लेफ्ट मोट लेफ्ट मोस्ट प्लेस करना है और जो सबसे हाईएस्ट नंबर है उसे राइट मोस्ट प्लेस करते जाना है, राइट। सेकेंड स्टेप में देखिए यही होएगा। अब जी और 54 तो हो गया है, अब उसके बाद ढूंढिए तो हमारा जेपी जो है वो सबसे लोएस्ट है तो जेपी आ गया और नंबर्स में हमारा 41 सबसे बड़ा है तो 41 सबसे लास्ट में आ गया, ठीक है। अब यहाँ तक हमारा आउटपुट जो है वो क्लियर हो गया है। अब आप बाकी का देख लीजिए। अब जेपी के बाद क्या आना चाहिए, के, जे के बाद क्या आता है, के, तो ये हमारा आ गया के, ये हमारा आ गया के, के, हम्म, ये हमारा आ गया के। और यहाँ पर आप ढूंढेंगे तो 38 सबसे हाईएस्ट है अब इन नंबर्स में से, तो ये हमारा बन गया अब आउटपुट, ठीक है। अब रह गए बीच में चार नंबर्स। अब इन चार नंबर्स को देख लीजिए। अब इनमें से कौन सा सबसे लोवेस्ट है अल्फ़ाबेट में, तो है एन, तो ये आ गया जी हमारा, ये आ गया हमारा, ठीक है, ये आ गया हमारा आउटपुट का और ये आ गया हमारा इनपुट का, क्योंकि हमारा 22 और 27 में से 27 बड़ा होता है तो 27 आ गया। अब रह गया आर पी और 22, तो 22 हमारा चला जाएगा लास्ट में और आर पी हमारा यहीं पे रहेगा और इसी के हिसाब से हमारा आउटपुट बन जाएगा, ठीक है। अब इस इनपुट को कर लीजिए, मैंने आपको लॉजिक बताया, फटाफट इसके स्टेप्स बना लीजिए।
पॉज करके फटाफट स्टेप्स बना लीजिए इस इनपुट के, ठीक है। अब देखिए इसका आंसर देखिए आप, ये देखिए मैंने बना लिया है। ये देखिए सबसे पहले मैंने सबसे छोटे को, सबसे स्मॉलेस्ट को सबसे लेफ्ट मोस्ट पे रख दिया और सबसे हाईएस्ट नंबर ये ऑलरेडी यहाँ पे एग्जिस्ट कर रहा था तो मैंने इसको बिल्कुल छेड़ा नहीं है, ठीक है। और हमारा जो सबसे लोएस्ट था ये भी यहीं पे था, तो हमने सीखा था कि अगर कोई ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा हो तो हम उसे स्किप करके नेक्स्ट स्टेप पे चल पड़ते हैं। तो बी एस और सेवेंटी फाइव जो है वो ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है, तो हमने दूसरा ढूंढ लिया एफ एस और सिक्सटी टू, तो एफ एस आ गया यहाँ पर, सिक्सटी टू आ गया यहाँ पर, ओके। सो अब एफ एस के बाद अगर आप ढूंढिए तो नेक्स्ट नम नेक्स्ट अल्फ़ाबेट कौन सा आना चाहिए, एल, तो ये आ गया हमारा एल। और ये सेवन सिक्सटी टू के बाद सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, फिफ्टी वन, तो ये आ गया फिफ्टी वन, राइट। अब वापस से एल के बाद सबसे छोटा अल्फ़ाबेट कौन सा है, एम। और यहाँ पर नंबर्स में अगर हम देखें फिफ्टी वन के बाद सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, फोर्टी टू। फिर उसके बाद यहाँ पे देखिए एम के बाद सबसे बड़ा कौन सा रह गया, क्यू, ठीक है। और फोर्टी टू के बाद सबसे बड़ा कौन सा रह गया, थर्टीन और सिक्सटीन में से कौन सा बड़ा हुआ, थर्टी वन, तो ये थर्टी वन हमारा लास्ट में चला गया, ठीक है। और अब रह गया हमारा बीच में जेड एस और सिक्सटीन, तो सिक्सटीन हमारा चला जाएगा लास्ट में और जेड एस यहीं रह जाएगा। ये हमारा बन गया इसका आउटपुट, ठीक है। तो हमें कितने स्टेप्स लगे इस आउटपुट को बनाने में, फाइव, है ना, one two three four five, five steps लगे, ठीक है। अब इसके ही बेसिस पे क्वेश्चंस देख लेते हैं फटाफट। सी पहला हमारा है क्वेश्चन, एक सेकेंड, पहला हमारा क्वेश्चन है which of the following represents the position of forty two in the fourth step. अब फोर्थ स्टेप देख लीजिए फटाफट। फोर्थ स्टेप हमारा था ये, अब फोर्टी टू हमारा रहा ये, फोर्टी टू क्या हुआ, second from the right, second from the right, ये हमारा करेक्ट हो गया, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट पे चलते हैं। Which of the following would be fourth to the left of second to the right of M S in step third. सबसे पहले तो आप स्टेप थर्ड, स्टेप थर्ड देखेंगे, ठीक है। स्टेप थर्ड देखिए, स्टेप थर्ड में अब क्या बोला है उसने, फटाफट से वापस से स्टेटमेंट पढ़िए। Fourth to the left of second to the right of M S. M S को ढूंढिए, एम एस कहाँ पे है, ये रहा एम एस। एम एस के सेकेंड राइट पर कौन है, वन टू सिक्सटीन, सिक्सटीन fourth to the left. तो सिक्सटीन के फोर्थ लेफ्ट लेफ्ट पे कौन कौन है? One two three four F S. तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? F S. Okay, I hope आपको समझ आ गया हो। Let's move to the next question. How many steps will be required to complete the given arrangement? तो मैंने आपको अभी बताया कितने स्टेप्स लगे हमें, फाइव, राइट। फाइव स्टेप्स में हमारा फाइव फाइव स्टेप्स में हमारा हो गया, ठीक है। फाइव स्टेप्स लगे हमें, फाइव है ना, फाइव स्टेप्स लगे हमें, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि अब इनमें से कौन, अब इनमें से ये जो इन्होंने दिया है ये कौन से स्टेप नंबर पे एग्जिस्ट करता है, देख लेते हैं। देखें, देखिए फटाफट, देखिए B S F S L S Q S sixteen क्या कहीं पे है? देखिए यहाँ तक तो ये फॉलो कर रहा था बट सिक्सटीन आ गया, दैट मीन्स ये कोई स्टेप ही नहीं है, है ना। तो ऐसे हमारे मशीन इनपुट आउटपुट के क्वेश्चंस सॉल्व होते हैं। आपको सिर्फ टाइम लगता है उसका इनपुट का आउटपुट बनाने में, स्टेप्स क्रिएट करने में, और एक बार जब आपके स्टेप्स बन जाते हैं तो क्वेश्चंस आपके फटाफट हो जाते हैं। और ये टॉपिक जो है वो फाइव मार्क्स का श्योरली आता ही है आपके एग्जाम्स में। तो मैं तो आपको यही कह के जाऊंगी कि अच्छे से इसको प्रिपेयर करके जाना, ताकि ये टॉपिक से तो आपके फाइव मार्क्स पक्के हो ही जाएं। Okay, so with that I end this lecture. Thank you. अगर ये लेक्चर आपको पसंद आया हो तो आप प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगर आपका कोई और भी फ्रेंड है जो J&K BANK के लिए पढ़ रहा है तो उसके साथ भी इस लेक्चर को ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you so much.